सात पॉइंट पाँच का तीसरा सवाल है, y बराबर में, y बराबर में दे रखा है sec x plus tan x, तो सीधे ये करना है अपने को, ठीक है। तो सबसे पहले d y by d x निकालेंगे, d y by d x, तो सेक एक्स का अवकलन, सेक एक्स का अवकलन होता है सेक एक्स इंटू में टेन एक्स का अवकलन हो गया सेक एक्स का। उसके बाद में टेन का करेंगे तो टेन का अवकलन होता है सेक स्क्वायर एक्स, ठीक है। तो ये अपन ने d y by d x निकाल लिया। अब इनको त्रिकोणमिति की सहायता से कन्वर्ट कर लेंगे। सेक को अपन क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन में कोस एक्स लिख सकते हैं, टेन को क्या लिख सकते हैं, साइन एक्स अपॉन में cos x plus sec square को क्या लिख सकते हैं, एक बटे कोस स्क्वायर एक्स लिख सकते हैं, ठीक है। तो d y by d x क्या निकल जाएगा यहाँ से, ये भी cos into cos cos square बनेगा और इधर भी कोस स्क्वायर है, तो कोस स्क्वायर दोनों का क्या आ जाएगा लघुत्तम। यहाँ पर भी कोस स्क्वायर है और इधर भी क्या है कोस स्क्वायर, ये कोस की पावर वन ये वन, तो कोस की पावर टू होगी इधर भी और इधर भी कोस की पावर टू है, तो कोस स्क्वायर एक्स लघुत्तम आ गया। तो ऊपर क्या बचेगा वन इंटू साइन एक्स यानी साइन एक्स हो गया और प्लस में क्या बचेगा वन, ठीक है। उसके बाद में d y by d x, cos square x को अपन क्या लिख सकते हैं, वन माइनस में साइन स्क्वायर एक्स लिख सकते हैं। कोस स्क्वायर एक्स को क्या लिख सकते हैं, वन माइनस में साइन स्क्वायर एक्स, तो ऊपर बच गया वन प्लस में साइन एक्स है। अब one minus sine square x है, इसको अपन चेंज कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे वन माइनस साइन एक्स का होल स्क्वायर चाहिए, नहीं कि इधर स्क्वायर आना चाहिए। तो इस स्क्वायर को हटाने के लिए अपन क्या करेंगे, ये सूत्र काम में ले सकते हैं कि एक्स स्क्वायर माइनस में y square, x square minus में वाई स्क्वायर बराबर क्या होता है, एक्स माइनस वाई और एक्स प्लस में वाई। एक बार माइनस में लिखना होता है और एक बार प्लस में। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर वन ही होता है, तो ये तो एक्स स्क्वायर हो गया और ये क्या हो गया वाई स्क्वायर। इनको क्या लिखेंगे, एक्स माइनस वाई और एक्स प्लस वाई। तो d y by d x क्या बन गया, वन प्लस में साइन एक्स बट्टे में, एक बार माइनस में लिखना और एक बार प्लस में, तो वन माइनस साइन लिखेंगे एक बार, तो वन माइनस में साइन और एक बार क्या लिखेंगे इसको, वन प्लस में साइन, ठीक है। वन स्क्वायर माइनस में साइन स्क्वायर को तो x square minus y square की सहायता से ये लिख सकते हैं वन माइनस साइन और वन प्लस साइन, तो वन प्लस साइन से वन प्लस साइन हो जाएगा कैंसिल, तो ये क्या बचेगा यहाँ पे वन अपॉन में वन माइनस साइन एक्स बचेगा, वन अपॉन में वन माइनस में साइन एक्स, ठीक है, वन अपॉन में वन माइनस साइन एक्स बचेगा। अब अपने को निकालना इसका d two y by d x square निकालना, ठीक है। तो d two y by d x square, तो ये you upon में वी है, you upon में वी, और you upon में वी होता है तब अपन जानते हैं फलन का अवकलन कैसे करते हैं, यहाँ पे वी स्क्वायर लिखते हैं, वी का वी आता है, यू का अवकलन होता है, यू का अवकलन माइनस उसके बाद में यू का सीधा का सीधा यू और वी का फिर क्या करना पड़ता है अवकलन, ठीक है। तो वही करना है यहाँ पे वी स्क्वायर, वी स्क्वायर का मतलब ये वाला वन माइनस साइन एक्स, तो वन माइनस साइन एक्स का तो क्या हो जाएगा यहाँ पे होल स्क्वायर हो जाएगा। फिर वी सीधा लिखेंगे, वी मतलब वन माइनस में साइन एक्स लिखेंगे, यू का अवकलन करेंगे, यू कौन है यहाँ पे वन, और वन का अवकलन कितना होता है जीरो, फिर माइनस साइन आएगा तो माइनस लिख लेंगे, यू का यू लिखना होता है, यू यू वन है तो वन का वन, इंटू में वी का अवकलन, वी कौन है, वी है वन माइनस साइन एक्स, तो वन का अवकलन करेंगे वन माइनस साइन एक्स में वन का जीरो हो जाएगा और साइन एक्स का अवकलन हो जाएगा कोस एक्स, ठीक है। तो d two y by d x square क्या आ जाएगा यहाँ से, d two y by d x square आ जाएगा अपना वन माइनस साइन एक्स का गुणा करेंगे जीरो से, तो ये तो पूरा ही क्या बन जाएगा, जीरो बन जाएगा। जीरो माइनस ये जीरो माइनस कोस एक्स करेंगे माइनस कोस एक्स बचेगा, और माइनस कोस एक्स का इस माइनस से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस का कोस एक्स, और बट्टे में क्या है वन माइनस में साइन एक्स का होल स्क्वायर, तो क्या बच गया ऊपर, ऊपर आ गया कोस एक्स और बट्टे में आ गया वन माइनस में साइन एक्स होल स्क्वायर। यही अपने को क्या करना था, सिद्ध कोस एक्स अपॉन में one minus sine x whole square सिद्ध करना था, तो ये आ गया, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, महत्वपूर्ण सवाल है।